ठग और किसान। धौलपुर नामक गांव में मदन अपनी पत्नी के साथ रहता था। दोनों पति पत्नी मिलकर खेती और पशुपालन का काम करते थे। मदन सीधा साधा व्यक्ति था। वह अपने बैल लेकर खेतों पर जाने के लिए तैयार हुआ, लेकिन तभी उसकी पत्नी सुंदरी ने रोका, आप आज खेतों पर जा रहे हो? मदन बोला, आज खेतों पर बहुत काम है, पर तुम ऐसे क्यों टोक रहे हो? सुंदरी बोली, पड़ोस के गांव में आज पशुओं का मेला लगा है, आपको वहां जाना था ना? आप बोल रहे थे कि एक बैलों की जोड़ी और लेनी है। मदन ने कहा, अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया था, मुझे बैलों की नई जोड़ी लेनी है। मेरी सुंदरी, तुम याद ना दिलाओ तो आधे काम मैं भूल ही जाऊं। सुंदरी बोली, हाँ तो अब देर मत कीजिए, चलिए जाइए, मैं यहाँ का सारा काम संभाल लूंगी। मदन ने कहा, ठीक है, मैं अभी जाता हूँ। मदन पड़ोस के गांव के मेले में गया। उसने दो बैलों की एक सुंदर जोड़ी खरीदी। मदन को बाजार में शाम हो गई। मदन बैलों को लेकर अपने गांव धौलपुर की तरफ चलने लगा। तभी रास्ते में उसे दो व्यक्ति बिल्ला और कालिया मिले। बिल्ले ने कहा, वाह वाह, बहुत अच्छे। मदन बोला, जे मैं कुछ समझा नहीं। बिल्ला बोला, तुम बैलों की बहुत खूबसूरत जोड़ी लेकर आए हो। कालिया ने कहा, बैलों को देखकर लगता है काफी महंगे बैल लाए हो। बिल्ला बोला, काफी समझदार भी लगते हो। कालिया ने कहा, नहीं, ज्यादा महंगे खरीद लिए हैं, इसलिए समझदार नहीं हैं। मदन बोला, भैया मुझे अपने घर जाना है, मुझे देर हो रही है, रास्ता छोड़ो मेरा। बिल्ला बोला, अरे भैया तुम तो बुरा मान गए हो, अगर समझदार हो तो साबित करो। मदन ने कहा, जाने दो मेरे बाप, मैं बेवकूफ ही अच्छा हूं। कालिया बोला, हाँ भाई जाने दो इसे, वैसे भी धौलपुर में बेवकूफ भरे पड़े हैं। मदन ने मन में सोचा, ससुरे हमारे गांव को गंवार समझते हैं। मदन ने कहा, हाँ बोलो, क्या बोल रहे हो तुम लोग, बेवकूफ नजर आते हैं हम तुमको।
बिल्ला बोला, भैया गुस्सा क्यों हो रहे हो? तुम हमारे साथ एक खेल खेलो। अगर जीते तो हम तुम्हें समझदार मान लेंगे और पैसे भी देंगे, और अगर तुम हारे तो तुम हमें एक बैल देकर जाओगे। मदन ने कहा, मैं समझदार ही हूं, मैं खेल में जीत जाऊंगा। बिल्ला बोला, ठीक है तो फिर देखते हैं। बिल्ला ने दो पर्चियों पर कुछ लिखा और दोनों पर्चियों को अपने हाथों में पकड़ लिया। उधर मदन भी जोश जोश में उन दोनों की बातों में आ गया। बिल्ला बोला, तुमको अब इन दोनों में से एक पर्ची चुननी है। एक में हम दोनों की हार लिखी हुई है और दूसरे में तुम्हारी हार लिखी हुई है, ठीक है? मदन बोला, थोड़ा मुश्किल है, लेकिन भाग्य पर विश्वास रख सकता हूं। जय भोले बाबा की, सही पर्ची हाथ आ जाए। मदन ने एक पर्ची चुनी। जब उसने पर्ची को खोला तो वह हैरान रह गया, क्योंकि उस पर लिखा था, मैं अपना एक बैल हार गया। मदन बोला, ये क्या हो गया, मैं तो गया काम से। बिल्ला बोला, पढ़ो पढ़ो, पर्ची में क्या लिखा है? मदन ने कहा, जी मैं हार गया। बिल्ला बोला, अच्छा, इसका मतलब अब एक बैल हमारा हुआ। मदन ने कहा, जी लेकिन। बिल्ले ने दूसरी पर्ची भी वहीं फेंक दी और कालिया के साथ एक बैल को लेकर चला गया। मदन ने दोनों पर्चियां लेकर अपनी जेब में रख ली और उदास मन से एक बैल को लेकर घर की तरफ रवाना हुआ। थोड़ा सा आगे चलकर मदन को दो व्यक्ति गोपी और जग्गू मिले। गोपू बोला, अरे क्या बात है, बहुत शांत और उदास जा रहे हो, हम तुम्हारी कोई मदद कर सकते हैं क्या? मदन ने उन दोनों को अपने साथ हुई ठगी के बारे में विस्तार से बताया। गोपी बोला, हमारे पास इसका इलाज है, सिर्फ बाबा ही इनकी मदद कर सकते हैं, लेकिन एक मुश्किल है। मदन ने कहा, क्या? बताओ भाई, मेरी मदद करो। गोपी बोला, हमारे गांव में एक सिद्ध बाबा हैं जो तुम्हारा बैल वापस ला सकते हैं, लेकिन वह सिर्फ अपने गांव के लोगों की ही मदद करते हैं। मदन ने कहा, क्या सच में? गोपी बोला, हाँ, उनके पास जादुई शक्तियां हैं, तुम्हारे एक बैल को देखकर दूसरा बैल लाकर दे देंगे।
मदन ने कहा, तुम भले आदमी लगते हो, मेरी मदद करो, मेरा बैल ले जाओ और दूसरा बैल ले आओ भाई। गोपी ने कहा, तुम भी भले आदमी लगते हो, हम तुम्हारी मदद करने को तैयार हैं, तुम यहीं रुकना, हम तुमसे यहीं मिलेंगे। ठीक है भाई। मदन ने अपना बैल दे दिया, जिसके बाद गोपी और जग्गू बैल लेकर चले गए और सुबह तक नहीं आए। बिल्ला, कालिया, गोपी और जग्गू चारों सगे भाई थे। मदन ने बहुत इंतजार किया और फिर वह सुबह अपने घर चला गया। उसे अकेला आया देखकर उसकी पत्नी सुंदरी ने पूछा। सुंदरी बोल, क्या हुआ, आप खाली हाथ आ गए हैं? मदन बोला, हाँ मैं वो वो। सुंदरी बोली, क्या हुआ, आप क्या छुपा रहे हैं मुझसे? मदन ने कहा, वो मैं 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 बैल तो लाया था, लेकिन। मदन ने सुंदरी को सारी बात बताई और वह दोनों पर्चियां भी दी। लेकिन जब सुंदरी ने दोनों पर्ची खोलकर देखी तो दोनों पर्चियों में एक जैसा ही लिखा था। सुंदरी को सब समझ में आ गया। सुंदरी ने कहा, हाँ वो चारों ठग थे, उन्होंने आपको लूट लिया है। मदन बोला, अब क्या कर सकते हैं? सुंदरी ने कहा, मेरे पास एक उपाय है। सुंदरी ने मदन को एक उपाय बताया। मदन बोला, हाँ यह ठीक है, मैं कल ऐसा ही करूंगा। अगले दिन मदन ने चूड़ी बेचने वाले मनिहार का भेष बनाया और आसपास के गांव में उन ठगों को ढूंढने निकला। मदन को सुबह से दोपहर हो गई, तभी उसे एक घर के सामने दो बैल बंधे दिखे। मदन बोला, यह बैल तो मेरे हैं, यह घर जरूर उन ठगों का है, आज इनको नहीं छोड़ूंगा, मैं इनको सबक सिखाकर ही रहूंगा। मदन उस घर के पास आवाज लगाने लगा। बिल्ला बाहर आया। बिल्ला बोला, हमें चूड़ियों की कोई जरूरत नहीं है भाई, आज घर में कोई नहीं है, चले जाओ यहां से। मदन ने कहा, कोई नहीं भैया, आज तुम ही चूड़ी खरीद लो। बिल्ला बोला, तुमको बोला ना, घर में आज कोई भी महिला नहीं है। मदन बोला, अच्छा तो आज वो खेल ही खेल लीजिए जो कल रात को खेला था। मदन अपने असली रूप में आ गया और उसने बिल्ला को बहुत पीटा। बिल्ला बोला, अरे मत मारो भाई, गलती हो गई, अरे छोड़ दो भाई, अरे छोड़ दो।
बिल्ला अपनी टांगों से चल भी नहीं पा रहा था। मदन ने मौके का फ़ायदा उठाया, अपने दोनों बैल लेकर चला गया। बिल्ला के तीनों छोटे भाई कालिया, गोपी और जग्गू शाम को घर आए। कालिया बोला, भैया को क्या हुआ? बिल्ला बोला, वही व्यक्ति आया था जिसके हमने बैल ठगे थे। आई, बहुत मारा है उसने। वह अपने बैल भी ले गया। अब तुम जल्दी से जाकर वैद्य जी को बुलाओ, नहीं तो मैं तो गया। गोपी बोला, आप फ़िक्र ना करें भैया। ठीक है, हम भी जा रहे हैं। तीनों भाई वैद्य जी को लेने चले गए, लेकिन गाँव के चौराहे पर ही वैद्य जी मिल गए। वैद्य ने कहा, कहाँ भागे जा रहे हो? कुछ जल्दी में प्रतीत होते हो? कालिया बोला, अरे, हम किसी वैद्य जी को ढूंढ रहे हैं। हमारे भाई की पिटाई हुई है। उनकी हालत बहुत पतली है। मेरा मतलब खराब है। वैद्य ने कहा, अरे, राम राम, किसने पिटाई की तुम्हारे भाई की? हाँ बताओ जरा। हम हैं वैद्य, हम ठीक करेंगे आपके भाई को। गोपी ने कहा, अरे तो वैद्य जी जल्दी चलिए। वैद्य ने कहा हाँ चलो भाई, अभी तुम्हारे भाई की तकलीफ़ बढ़ाते हैं। जग्गू बोला, अरे, क्या बोला आपने? वैद्य ने कहा, बेटा, मैंने कहा अभी तुम्हारे भाई की तकलीफ़ भगाते हैं। वैद्य जो ठहरे, हमारा काम तकलीफ़ भगाने का ही तो है। जग्गू ने कहा, जग्गू ने कहा, ठीक है, जल्दी चलो अब। तीनों भाई वैद्य जी को घर ले आए। वैद्य ने कहा, अरे, किसका इलाज करना है? मुझे यहाँ कोई दिख ही नहीं रहा। कालिया बोला, वैद्य जी, नीचे देखो, यह हमारे भैया हैं और इनको चोट लगी है। वैद्य जी ने कहा, बहुत गहरे घाव दे गया है कमबख्त, लेकिन एक समस्या है, मेरी औषधि खत्म हो गई है। मैं तुम लोगों को औषधि बता देता हूँ, पास के जंगल से ले आओ। वैद्य जी ने तीनों भाइयों को जंगल में औषधि लेने के लिए भेज दिया और फिर अपने असली रूप में आ गए। वैद्य जी का असली रूप देखकर बिल्ला के तो होश ही उड़ गए, क्योंकि मदन ही भेष बदलकर आया था। बिल्ला बोला, तू यहाँ फिर से आ गया? मदन ने कहा, हाँ, शायद अभी कुछ और हिसाब बाकी है।
मदन ने फिर से एक डंडा उठाया और बिल्ला को पीटना शुरू कर दिया और उसके भाइयों के आने से पहले ही वहां से भाग गया। जब बिल्ला के तीनों भाई वापस आए तो बिल्ला ने उनको सारा हाल सुनाया। बिल्ला बोला, कमीने ने मार मार कर भरता बना दिया, उसे छोड़ना मत। जग्गू बोला, बस बहुत हो गया, अब हम उस आदमी को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। गोपी ने कहा, लेकिन हम उसे ढूंढेंगे कैसे? जग्गू बोला, बहुत आसान है, उसने अपने घर के बाहर बैल जरूर बांधे होंगे, अब चलो उसको वहीं पर पीटते हैं। <clears throat> कालिया, गोपी और जग्गू तीनों अपने भाई का बदला मदन से लेने के लिए उसके गांव पहुंच गए और मदन का घर ढूंढने लगे। तभी उन्हें दिखा ही एक बड़, तभी उन्हें दिखा कि एक बड़े से घर के बाहर दो बैल बंधे हैं। गोपी बोला, दुश्मन मिल गया, उसने अपने बैल यहां बांधे हैं, जरूर वो इस घर के अंदर ही होगा। कालिया बोला, ध्यान रहे, उसको बहुत पीटना है, उसको याद रहे कि किससे पंगा लिया था। तीनों भाई अंदर गए, लेकिन वो घर एक पुलिस वाले का था। पुलिस वाले ने तीनों को बहुत पीटा। तीनों वहां से जान बचाकर किसी तरह भाग गए। पुलिस वाले के घर के बाहर मदन भी खड़ा था। मदन बोला, मुझे पता था कि तुम मुझे ढूंढते हुए जरूर आओगे, इसलिए मैंने अपने बैल पुलिस वाले के घर के सामने बांध दिए थे। कालिया बोला, हमें माफ कर दीजिए, हम आज के बाद किसी को नहीं ठगेंगे। गोपी बोला, तुम तो सच में अक्लमंद हो, हमने तो सोचा था कि तुम्हें बहुत अच्छा बुद्धू बनाया, लेकिन तुमने हमें अच्छा सबक सिखाया है। मदन बोला, मेहनत से काम करो जिससे तुम्हारे साथ साथ दूसरों की जिंदगी भी आसान हो जाए। अगर किसी को ठगोगे तो तुम्हें मेरे जैसा कब कोई मिल जाए क्या पता। चलो जी, अब मैं चलता हूँ, राम राम। चंदन अप, मदन अपने बैल लेकर चला गया और ठगों को पुलिस ने पकड़ लिया और कुछ महीने की कड़ी सजा के लिए कारागार में डाल दिया।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।